हमारे शहर में व्यापारी बंधू हमारे शहर के नागरिक आए दिन वहाँ पर पर्चिया कट रही हैं आए दिन पुलिस लोग पुलिस विभाग के ट्रैफिक पुलिस के लोग जिनसे व्यापारी बंधू हमारे देशत में हैं हमारे शहर के नागरिक उनको रोज चालान हैं होना भी चाहिए इनका अगल्यार होना चाहिए इनको सुविधा मिलनी चाहिए लेकिन पुलिस की गत्विदिया यहां पर एक रेट लिश्ट नगाजी दिए रेट लिश्ट इतने काम का इतना पैसा उतना पैसा इस चीज़ का उतना पैसा इस चीज़ का उतना पैसा इस मुझे बेहत अफसोस है, बेहत खेले, मैं किसी प्रकार का माफिया नहीं चलाता हूँ, कोई कोईले की दलाली नहीं करता हूँ, कोई खदाने नहीं चलाता हूँ, किसी प्रकार का फुक का बार नहीं चलाता हूँ, किसी प्रकार का गोडागू का फैक्टरी नहीं चलाता आज मैं विधायक हूँ, मेरे स्पार्षद है, मेरे एंडर्मेन है, हमारे सम्मानी साती है, पुलिस में फोन करते हैं थाने में, बोलते हैं, देख लीजे, एक कुरुकरे चिप्स बेचने वाले माहूली से व्यापारी को, सीधे सरल व्यापारी को थाने में ले जाकर उसको कर दिया और उसकी बरात निकालने के लिए शहर में ले जाने लगे, असलम भाई, और उससे बोला, तीन हजार रुपए दो, नई तो हदकड़ी पूरे सहर भर में लगा के घुमाऊंगा तेरे को, यह इसी थाने की बात है, यह पुलिस की वरकिंग है, एक सबजी वाला के तकराओट हो गई, उस सब्जी वाले से तीन हजार रुपए ले लिया, और उसके बार बोला जाता है कि कल सब्जी लेकर भी यह चोड़के जाना, यह इसी थाने की बात कर रहा हूं मैं, अगर इस तरीके से पुलिस काम करेगी, इस तरीके से जो जनता में क्या विश्वास रहेगा, इस तरीके से काम पुलिस को नहीं करना है। बदाई देता हूं मंतर जी आपका बहुत बहुत आभार वेक्ट करता हूं